हेलो दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि आप अपना घटा हुआ वजन कैसे तेजी से बढ़ा सकते हैं दोस्तों ऐसे तो मार्किट में धेर सारे वेट गेनर प्रोडक्ट आते हैं जिनमें केमिकल का इस्तमाल होता है कुछ आयरवेदिक जड़ी बुटिया उसमें डाली जाती हैं लेकिन कुछ उसमें केमिकल भी होता है जो कि आपके शरीर को तेजी से वजन बढ़ाने में मदद करता है शरीर को तेजी से ग्रोध करने में मदद करता है लेकिन दोस्तों अगर आप उन्हें जैसे ही छोड़ते हैं आपका सरीर जो है पिचक जाता है यानि कि दूबला पतला हो जाता है तो दोस्तों इस वीडियो में मेरे कहने का मतलब यह है कि मैं इस वीडियो में एक घरेली नुसका बताऊंगा जो की आसानी से आपके घर पे मिल जाता है और ये वजन बढ़ाने में काफी हद तक मदद करता है और आपके धेर सारे पैसे भी बरबाद नहीं होते और आपके ब उसमें प्रोटीन विटामिन्स तो डाले ही जाते हैं लेकिन उनमें स्ट्राइड का इस्तमाल किया जाता है जैसे कि डेक्सोना बेटनस साल इनका भरपूर मातरा में इस्तमाल किया जाता है उन पाउडर में मिला कर लोगों को दिया जाता है अगर उन तरक के वेट गेनर प तो उसे तुरंत रिजल्ट दिखता है उसे यह दिखता है कि उसका भूख पहले से काफी ज्यादा बढ़ गया है और वजन भी तेजी से गेन होने लगा है गाल अगर धसे थे तो फुलने लगे हैं और शरीर अगर हड्डियों का ढाचा है तो वह भी एक तरह से देखा जाए तो मसल से मास से बिलकुल भर जाता है लेकिन दोस्तों उन दवाओं का असर आपके शरीर पे लंबे समय तक नहीं रहता जैसे ही आप उन वेट गेनर पाउडर को छोड़ते हैं वैसे ही आपका वजन धीरे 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 घटने लगता है और आपका जो इस्तिती पहले से खर पनिया है सभी का नाम लेना ठीक नहीं है दोस्तों मैं चलिए ज्यादध देरी ना करते हुए उस नुस्की के बारे में जानते हैं दोस्तों ये काफी अच्छा नुसका है अगर आप इसे इस्तमाल करते हैं तो मैं बता दूँ एक महीने अगर आप कांटिनू इस्तमाल कर तो आराम से आपका 5-7 किलो वजन बढ़ जाता है दोस्तों मैं गारांटी लेता हूं अगर आप मेरे बताये गए तरीके से जो चीज में बता रहा हूं का अगर एक महीने इस्तमाल कर लें तो आपको कोई भी मार्केट से वेट गेनर पाउडर प्रोटीन सप्लिमेंट लेन जिम करते हैं और जिम करने के बाद भी उनका सरीर जो है उनका सीना जैसे की चौड़ा नहीं होता अच्छी तरह से फुलता नहीं उनके मसल्स जो है गेन नहीं होते और बहुत ही मेहनत करते हैं लेकिन सरीर पर कोई असर नहीं दिखता तो उनके लिए भी खास एक नार्मल भी ले सकता है जो दुबला पतला है और अपने परसनालिटी को पहले से अच्छा निखारना चाहता है तो दोस्तों इस नुस्के में सबसे पहले चीज जो मैं बता रहा हूं आप क्या करें दोस्तों आप या तो वीडियो का स्क्रिंशॉट ले सकते हैं या फिर अगर कागस क कॉलम आपकी पास उपलब्द हो तो यह जो मैं चार चीजे बता रहा हूं इन्हें आप नोड भी कर सकते हैं दोस्तों पहला चीज आपको लेना है आलू जो की आपके किचन में आसानी से मिल जाता है दोस्तों आलू में कार्बो हाइड्रेड प्रचूर मातरा में पाए जा आलू में कार्बो हाइड्रेड प्रचूर मातरा में पाए जाता है आलू आपको कैसे इस्तमाल करना है यह भी मैं बता देता हूं आलू आप उबालने के बाद उसमें हलका आप काला नमक मिला लें और उसके बाद उसे खा लें या फिर सबजियों में डाल के आलू खा सकते लेकिन यह ध्यान रखे कि उस आलू में तेल या मसाले की मात्रा ज्यादा ना करें आप इस तरह खासकते हैं या फिर आग पर भूम कर आप पैकेट वाला भी ले सकते हैं, अगर ओरिजनल दूद का मिल जाता है, वो भी ले सकते हैं, घी का इस्तमाल आप बढ़ा लें, दोस्तों घी में भी प्रोटीन और फाइट काफी मातरा में पाए जाता है, और सेचुरेट इसमें फाइट पाए जाता है, जो की घटे बढ़ाने में मदद करते हैं, मसल्स को ग्रोथ करते हैं, पिचके गाल को तेजी से फुलाते हैं, और आपके परशनाल्टी में चार चार लगा देते हैं, साथ ही घी की इस्तमाल से आपके शरीर में टाकत भी रखती है, एनर्जी भी लगता है, आप फुर्तीले भी रहते ह तो घी किस तरह से आपको इस्तमाल करना ये भी मैं बता देता हूँ, घी का इस्तमाल आप अपने खाने में जैसे की दाल चाओ लोगे रखा रहे हैं उसमें एक चम्मच घी डालें और उसे मिला कर खा लें, या फिर आप पराठे बना कर घी का इस्तमाल कर सकते हैं, या फिर और घी मिला कर भी उसे असानी से खा सकते हैं दिन भर में आपको तीन से चार चम्मच धी का ज़रूर इस्तमाल करना है अगर आप वजन तेजी से बढ़ाना चाहते हैं तीसरी चीज दोस्तो है किसमिस किसमिस आपको इजली आपके घर में भी मिल जाएगा या फिर जहां पर किराने स्टोर हैं वहां पर भी किसमिस मिल जाता है किसमिस आप दिन भर में एक मुठी इस्तमाल कर सकते हैं चबा चबा कर काएं या फिर आप किसमिस और अंजीर बराबर मातरा में ले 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 और रात में उसे एक गिलास पानी में भीगा ले और सुबह जो है उसे चबा चबा कर खा ले और पानी पी ले किसमिस में भी दोस्तो धेर सारे ऐसे तत्तु पाए जाते हैं जो कि आपके बाड़ी में वजन बढ़ाने के साथ आपके बाड़ी में आइरन की कमी को भी तेजी से पूरा करते हैं चौथा चीज है दोस्तों अंडा, अगर आप शाकारी हैं, तो बहुत लोग शाकारी लोग अंडे का इस्तमाल नहीं करते हैं, लेकिन अगर आप मानसाहारी हैं, अंडे का इस्तमाल करते हैं, तो अंडे का इस्तमाल आज से ही बढ़ा दें, दोस्तों अंडे में भी बहुत ज अंडे उबाल कर खा सकते हैं कच्चे अंडे का इस्तमाल आप बिल्कुल नहीं करें या आपके सेहत को नुक्सान दायक कर सकता है या नुक्सान पहुंचा सकता है अंडे उबाल कर पाउडर के जरूरत पड़ती है यही सारी चीजे आपके वजन को कई गुना बढ़ा देते हैं पिच के गाल को फुला देते हैं और शरीर में काफी जाता आप एनरजी और ताकत का एसास पासकते हैं तो दोस्तों उमीद करता हूं यह उसका आपको काफी अच्छा लगा होग तो वीडियो को जरूर जरूरत मंदों के पास शेर करें और इसी तरह के और वीडियो देखने के लिए आप हमारे पेज को जरूर फॉलो कर लें